तो रिसेंटली आप लोग भी काफी ऐसे ट्वीट्स देख रहे होंगे एंड काफी ऐसी वीडियोस भी बनी है। एंड संदीप रेड्डी वंगा के ब्रदर का एक वीडियो भी वायरल हुआ है जिसमें वो बॉलीवुड को अक्यूज कर रहे हैं फेक बुकिंग के लिए।
ఈ డౌట్స్ ఎందుకు ఉన్నాయంటే బాలీవుడ్లో they have a trend of doing corporate bookings.
सो, पूरा मुद्दा ये है कि एस आर के और Prabhas ने बॉक्स ऑफिस पर स्कैम किया है जिसे कॉर्पोरेट बुकिंग या फिर बल्क बुकिंग बोलते हैं। ना ये होता क्या है, मतलब मीनिंग क्या है? सो बल्क बुकिंग में मूवी के प्रोड्यूसर्स या फिर कोई थर्ड पार्टी बल्क में टिकट्स बुक कर लेती है एंड वो पूरा पे नहीं करती इसके लिए, वो बस थिएटर के ओनर्स को उनका शेयर पे कर देती हैं एंड फिर वो थिएटर ओनर सीट को बुकड शो कर देते हैं, जैसे कि थिएटर्स हाउसफुल हैं। एक तो वैसे ही ओनर्स का बहुत कम शेयर होता है तो काफी थोड़े से पैसों में काफी ज्यादा सीट्स बुक कर ली जाती है एंड फिर फर्स्ट वीकेंड पे पूरी के पूरे टिकट्स के पैसे इंक्लूड करके एक बहुत बड़ा बॉक्स ऑफिस नंबर शो किया जाता है। ऑडियंस कैसे इन्फ्लुएंस होती है इसमें वो मैं थोड़ी देर में बताता हूँ, बट पहले इसके बारे में बात करते हैं कि ये शुरू कहाँ से हुआ था 2023 में। तो ये पूरा सिलसिला भाई पठान से शुरू हुआ था, जब पहली बार मैंने इस टर्म का नाम सुना था कॉर्पोरेट बुकिंग। एंड ये स्टार्ट इसलिए हुआ था क्योंकि पठान के बॉक्स ऑफिस ने काफी रिकॉर्ड्स तोड़े थे एंड एक काफी अनयूजुअल ट्रेजेक्टरी थी उसकी। मैं भी यकीन नहीं कर पा रहा था क्योंकि जिस थिएटर में मैं गया था वहां पे सिर्फ 70-80% ही फिल था एंड उतनी ज्यादा अच्छी मूवी भी नहीं थी। देखो तो ना ये कोई सीक्वल था, तो लोग सिर्फ एस आर के का कमबैक देखने के लिए इतने पैसे खर्च कर रहे हैं। सो फिर पठान ने 1000 करोड़ प्लस का बॉक्स ऑफिस किया। फिर लगा ये रिकॉर्ड्स अगले काफी सालों तक कोई नहीं तोड़ पाएगा, लेकिन फिर आई जवान एंड वो उससे भी दो कदम आगे निकल गई। ऑडियंस को फिर एक बार स्ट्राइक हुआ कि ये तो कॉर्पोरेट बुकिंग है। खैर जवान डेफिनेटली पठान से बहुत बेटर थी एंड फिर उसने 1100 करोड़ प्लस का बॉक्स ऑफिस किया। नेक्स्ट आई एनिमल, जिसने अभी तक वर्ल्ड वाइड 880 करोड़ का बॉक्स ऑफिस किया है एंड इसकी हाइप एक्चुअल में रियल थी मेरे हिसाब से एंड 2019 के बाद ऐसा कुछ मैंने पहली बार ये एक्सपीरियंस किया था। फिर आती है Salaar, जिसने पहले दिन के बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए 180 करोड़ एंड इसका वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस तुम कहीं पे भी एक्चुअल नहीं बता सकते, बट इस बार बॉलीवुड ऑडियंस इसे फेक बोलने लगी। तुमने वो कहावत सुनी है चोर की दाढ़ी में तिनका, तो कुछ ऐसा ही इसके साथ हुआ कि होम्बाले फिल्म्स ने सारे पोस्टर हटा दिए जहां पे उन्होंने बॉक्स ऑफिस नंबर्स रिवील किए थे। इसका बॉक्स ऑफिस कहीं पे भी एग्जैक्ट कोई भी नहीं बता पा रहा है एंड देख रहे हो तुम फ्रस्ट्रेशन कितनी है, ऑडियंस भी समझ नहीं पा रही है कि एक्चुअल बॉक्स ऑफिस क्या है। एंड यही होता है जब ऐसी हरकतें की जाती है जिनको आप लोग मैनेज नहीं कर सकते। कहीं पे इसका बॉक्स ऑफिस 500 करोड़ दिखा रहा है वर्ल्ड वाइड, कहीं पे इसका बॉक्स ऑफिस 391 करोड़ वर्ल्ड वाइड दिखा रहा है। एंड डंकी को इतना नहीं बोला जा रहा है क्योंकि उसकी बॉक्स ऑफिस फिर भी बिलीवेबल है कि हाँ उतनी अच्छी मूवी नहीं है और बॉक्स ऑफिस भी उसके हिसाब से ही है। तो देखो अब ये जो कॉर्पोरेट बुकिंग होती है ना, ये दो रीजन के लिए की जाती है। फर्स्ट रीजन ताकि एक अच्छा खासा बड़ा नंबर पब्लिश किया जा सके, सेकंड रीजन ताकि लोग इन्फ्लुएंस हो, उन्हें लगे कि यार काफी लोग देख रहे हैं तो हमें भी एक बार देख लेनी चाहिए कि कैसी मूवी है, क्यों इतना अच्छा बॉक्स ऑफिस कर रही है। तो जो एक्स्ट्रा ऑडियंस जाती है ना, उससे उनके कॉर्पोरेट बुकिंग की जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी वो रिटर्न हो जाती है और एक बड़ा बॉक्स ऑफिस नंबर भी शो कर सकते हैं। तो it's a win and win situation, दोनों तरफ उनकी ही जीत है, इसलिए लोग कॉर्पोरेट बुकिंग करते हैं। बट इट्स रॉन्ग क्योंकि शॉर्ट टर्म के लिए ये एक अच्छा लगता है बट ऑडियंस लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रुक पाती। एंड काफी ऑडियंस जो कि ये सोच के जाते हैं कि यार एक अच्छी मूवी देखने जा रहे हैं जिसने इतना अच्छा बॉक्स ऑफिस किया है, वो ऐसे फेक रिव्यूज और फेक बॉक्स ऑफिस की वजह से बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाती है। एंड कुछ तो ऐसे भी होती है जो कि परमानेंटली हेट करने लगती है फिर एक्टर या फिर उस डायरेक्टर की आगे वाली सारी मूवीज को, तो उनकी फ्यूचर मूवीज पर असर करता है। बाकी तुम बताओ तुम्हें क्या लगता है कि ये सच में कॉर्पोरेट बुकिंग है सालार की या फिर नहीं? और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर करके जाना एंड वीडियो लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ। एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।